आप सभी का स्वागत है आपके अपने freestudy चैनल पर। जैसे कि आपको देखा होगा, आपने पेपर दिए होंगे, इसरो का हो, डीआरडीओ का, किसी का भी हो, या अगर आपने एनालाइज किए हो पेपर पहले के dedicated freight corridor corporation of limited के, इंडिया ऑफ लिमिटेड के, अगर पेपर आपने पहले से अगर एनालाइज किए हों तो उनमें आपने देखा होगा जो क्वेश्चन बनते हैं, जो क्वेश्चन बनते हैं इस तरीके के क्वेश्चन आपको बहुत परेशान करेंगे। आपको देखने से तो लगेगा हाँ ये तो हो जाएगा, मगर जब करने बैठोगे तो ये होते नहीं है, ठीक है। और इसी तरीके के कई और आपको क्वेश्चन मिलेंगे, एक से दो क्वेश्चन, दो से तीन क्वेश्चन आपको ये क्वेश्चन पेपर में जरूर ही मिलेंगे। और ये क्वेश्चन अधिकतर छोड़ करके आता है, ये प्रॉब्लम किसी से सॉल्व नहीं होती, ठीक है। घर पर आकर करते हैं, फॉर्मूले लगाते हैं, तब जाकर मुश्किल से हो पाती है। तो मैं इसमें इजी तरीके से बताऊंगा, इजी तरीके से कैसे कर सकते हो, और मेथड को लेकर के चलूंगा, जो सिंपल मेथड है उसको लेकर के चलूंगा और आपके कंसेप्ट को एकदम क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो ये ट्रिक के साथ हम देखने वाले हैं, ट्रिक और बेसिक दोनों को साथ में लेकर के चलूंगा। नोडल मेथड का इसमें प्रयोग किया जाता है और स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस पूरी क्लास में ये आपका पूरा कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब मैं इसमें जो आपके जो यूज होने वाले कंसेप्ट हैं वो मैं बता देता हूँ। KCL Kirchhoff current law, KVL Kirchhoff voltage law, ये फर्स्ट लॉ होता है किरचॉफ का, ये सेकंड लॉ होता है, ठीक है। और ये आपका नोडल मेथड। नोडल मेथड दरअसल क्या होता है, एक जंक्शन होता है, ठीक है। जंक्शन से जितना इनपुट हो रहा है और आउटपुट हो रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पर इनपुट हो रहा है, यहाँ पर आउटपुट हो रहा है, करंट की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर इनपुट और यहाँ पर आउटपुट या वोल्टेज की बात की जाए तो ये जो बीच में जो डॉट बन रहा है, ये जो डॉट बन रहा है, इसको क्या कह देंगे हम, नोडल कह देंगे या जंक्शन कह देंगे, ठीक है। उस पर ही ये डिपेंड होता है। और एक और दो नोडल बनते हैं इसमें, एक और नोडल, दो नोडल और कई सारे और भी नोडल बनते हैं, ठीक है। हम क्वेश्चन के आधार पर अभी उससे समझेंगे, अभी यहाँ पर बताऊंगा तो वो कंफ्यूजन हो जाएगी। एन ओ डी है ये, ठीक है। यहाँ पर तो यहाँ पर मैं इसको आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। ये आपको लेकर के चलना है, यहाँ पर कोई एक जंक्शन है, ठीक है, यहाँ पर भी कोई एक जंक्शन है जिसको बताया नहीं गया है, उसको छोड़ दे रहे हैं, बाद में क्वेश्चन करेंगे तब उसको लेकर के चलेंगे। अभी जो ध्यान रखना है वो सिर्फ इतना ध्यान रखना है, जो हमारा जो करंट फ्लो होता है, करंट जो फ्लो होता है, धारा का प्रवाह होता है, वो कहाँ से होता है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ जाता है, ठीक है। हाई पोटेंशियल से लो, देसी भाषा में समझाऊंगा आपको, ठीक है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ। मान लीजिए ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, जो करंट फ्लो होगा हमारा, बैटरी है ये, मान लीजिए ये बैटरी है हमारी, तो करंट फ्लो होगा इस दिशा से, इस दिशा से, इस दिशा में होगा, ठीक है। आप इस तरीके से भी समझ सकते हो। एक मान लीजिए पानी की टंकी है कोई भी, ठीक है, और एक यहाँ पर भी पानी की टंकी है, ये मान लीजिए इतनी भरी हुई है, ये मान लीजिए इतनी खाली है, ये ये इतनी भरा हुआ है। अब जो आपका वाटर होगा, जो पानी होगा, वो कहाँ से कहाँ की तरफ जाएगा? इस कैन से, इस मतलब इस टंकी से इस टंकी की ओर जाएगा, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा है, इसका पोटेंशियल ज़्यादा है। इसी तरीके से इसके अंदर जो पॉजिटिव होता है, इसके अंदर चार्ज ज़्यादा होते हैं, ठीक है। ये क्या करता है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ अपने जो करंट को है वो चार्जेस को भेजता है। Flow of electron is called current होता है, ठीक है। तो जैसे ही हम यहाँ पर बात करते हैं तो हमारा जो करंट फ्लो है वो इस दिशा में जा रहा है, ठीक है। जब भी हमारा करंट इस दिशा में जाएगा तो हमको क्या करना है, अगर यहाँ पर हमें वोल्टेज पूछा जाए, ये V2 पूछा जाए या हमें I पूछा जाए, तो I किस तरीके से निकालेंगे? तो I निकालने का फॉर्मूला तो दरअसल बहुत इजी होता है, I is equal to V upon R। ये ओम्स लॉ है इसका, ठीक है। ओम्स लॉ यहाँ पर प्रयोग हो गया, ये आ गया। मगर यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस हमें वोल्टेज यहाँ का तो पता नहीं है, क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज चेंज होगा। तो अब वोल्टेज कैसा होगा, मान लीजिए हाई पोटेंशियल से जब लो पोटेंशियल की तरफ जाते हैं तो हाई पोटेंशियल पहले लिखते हैं, हाई पोटेंशियल में से लो पोटेंशियल को माइनस करते हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट पर हमें निकालना है क्या होगा, तो जो हम आई निकालेंगे, जो हमारा आई है, ये आई जो है, इसको किस तरीके से निकालेंगे, जो हाई पोटेंशियल है V1 ये वाला, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे किसको, V2 को, और डिवाइड कर देंगे R से, तो हमारा क्या आ जाएगा, ये रेजिस्टेंस निकल कर, ये करंट निकल करके आ जाएगा कि करंट कितना है, यानी कि ये वाला करंट निकल करके आ जाएगा, ठीक है। ये कंसेप्ट जो अभी मैंने बताया ये यूज होने वाला है, किस तरीके से निकलेगा वो मैंने यहाँ पर बताया, ठीक है। ये यूज होने वाला है, ठीक है, इसको याद में रखना है। अब देखो, अब ये भी वन है यहाँ पर, ठीक है। अब बात करते हैं सेकंड की, ये तो फर्स्ट की बात हो गई, सेकंड की बात करते हैं, ठीक है। फिर मैं इसको इरेज कर दूंगा, ठीक है, फिर दोबारा स्टार्ट करूंगा इसको समझाने के लिए नोडल मेथड को। अब देखो यहाँ पर जो, यहाँ पर अब क्या हो गया, पोटेंशियल हो गया हमारा उल्टा, अब बैटरी हो गई हमारी उल्टी। अब करंट फ्लो हम इस साइड को दिखा रहे हैं, तो अब देखो इस साइड को मैंने अभी बताया था जो करंट है आपका इस साइड से इस साइड में फ्लो होता है। तो अब क्या होगा इस कंडीशन में, क्या होगा देखो, वी वन हमारा क्या है, अब वी टू में से वी वन घटाएंगे, वी टू में से करंट फ्लो तो इधर को होगा मगर हमने इधर को दिखा रखा है, तो इसको हम क्या करेंगे, लिखेंगे उस साइड को मगर इसको माइनस कर देंगे। इस तरीके से ये भी हो गया, ठीक है। ये दोनों समझाती है, एक ये वाला मेथड समझाती है, दोनों ही लगेंगे, ठीक है, दोनों ही लगेंगे। इस क्वेश्चन में ना लगे तो अगले क्वेश्चन में लगेंगे, ठीक है, मगर लगेंगे जरूर, ठीक है। अब मैं इसको इरेज कर देता हूँ, आपने नोट्स बना लिए होंगे, इसको लिख लिया होगा, ठीक है। अब मैं इसको इरेज कर देता हूँ ताकि मैं तो समझा सकूँ, ठीक है, जल्दी जल्दी समझा देता हूँ। अब देखो करंट किस तरीके से काम करता है। अब ये जो जो अभी जो मेथड अब मैं बताने वाला हूँ वो यूज होगा, ठीक है। देखो इसके अंदर क्या हो रहा है, इनपुट हो रहा है, ठीक है। इनपुट वाले अलग रख लेने हैं, जो इस नोडल से, जो इस जंक्शन से जो इनपुट हो रहा है उसको अलग लिख लेना है। इनपुट यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं। इनपुट क्या है, आई टू इनपुट है, आई वन इनपुट है, I one plus I two, और क्या हो गया हमारा, आई थ्री हो गया। ये हमारे क्या है इनपुट। और आउटपुट की बात करूँ तो मैं, ये सभी को पता होगा दरअसल, मगर इसको समझाने का दरअसल मेरा ये रीज़न है क्योंकि आंगन जो अभी क्वेश्चन आएगा उस पर इसका यूज़ होने वाला है, ठीक है। इसको क्या कहेंगे हम, नोडल कहेंगे, ठीक है। इतना याद रखना है। क्या दो भी कोई भी, जैसे ये इस तरीके का जंक्शन चौराहा टाइप का हो गया ना, इस तरीके का जंक्शन बन गया ये, तो इसको हम नोडल कह देंगे, ठीक है। इतना याद रखना है, चाहे इस तरीके का हो, इसको भी हम नोडल कहेंगे, ठीक है। दो या तीन, दो या तीन टर्मिनल आपस में जुड़ रहे हो तो उसको हम नोडल कह देंगे, ठीक है। और यहाँ पर आउटपुट की बात करूँ तो आउटपुट हमें कहाँ से, आई सिक्स से मिल रहा है, आई सिक्स से प्लस आई फाइव से प्लस आई फोर से। अब क्या होगा, जो इनपुट करंट है, जितना करंट हमारा अंदर आया उतना ही करंट हमारा आउटपुट पर मिलना चाहिए, ठीक है। सॉरी, तो ये हमारा क्या कहता है, किरचॉफ करंट लॉ हमारा कहता है, किरचॉफ का करंट लॉ कहता है कि जितना हमारा इनपुट आया है करंट का वो हमारा आउटपुट पर होना चाहिए। तो I two plus I three और यहाँ पर इक्वल होगा किसके, I four plus I five और प्लस आई सिक्स।
ठीक है, सभी के समझ में आ गया होगा, ये बेसिक था, इतना समझ में रखना बस दिमाग में, बाकी सारे कंसेप्ट मतलब सारा क्वेश्चन हो जाएगा इजीली। ठीक है, अब देखो इस क्वेश्चन को कैसे करना है। क्वेश्चन को मैंने सारा तरीका मैंने बता दिया। अब यहाँ पर देखोगे आप, ये जो बैटरी है, ये जो वोल्टेज सोर्स है, ये लग रहा है उल्टा और यहाँ पर लग रहा है सीधा। ठीक है, देखो करते किस तरीके से। अब करंट जहां जहां फ्लो होगा वहां वहां एरो बना देते हैं। एक तो करंट हमें यहाँ निकालना है I one, और ये देखो दो नोडल बताए थे ना मैंने, एक नोडल ये हो गया, ठीक है, और एक नोडल हमारा ये हो गया। एक नोडल को हम कह देते हैं we one, और ये जो होता है यहाँ पर वोल्टेज इक्वल टू जीरो रखा जाता है। ठीक है, ये नोडल मेथड का कंसेप्ट है। एक नोडल को कोई भी वोल्टेज हमें ज्ञात नहीं होता और दूसरे को हम जीरो रख देते हैं। ठीक है, इतना समझना है, बाकी अब इजीली हो जाएगा। देखो एक करंट ये हो गया हमारा, एक करंट ये है आई, ये आई वाला, यहाँ पर भी करंट पता होना चाहिए, और एक यहाँ पर, यानी कि ये हो गया हमारा आई टू। ठीक है, अब देखो ये जो पॉइंट है, ठीक है, ये जो पॉइंट है इससे देखो क्या हो रहा है, यहाँ पर मैं बता देता हूँ। एक यहाँ पर आया, एक इधर गया और एक इधर गया। यहाँ पर क्या आया आपका I one, और यहाँ से यहाँ निकल गया ये आई टू, मतलब आई निकल गया और ये आई टू भी निकल गया। ठीक है, तो यानी कि जो I one है हमारा वो इनपुट हो गया और आई प्लस आई टू क्या हो गया हमारा आउटपुट हो गया। अब दोनों तो बराबर होंगे भाई, ये आउटपुट है ये इनपुट है, दोनों बराबर होने चाहिए। अभी मैंने बताया था किरचॉफ करंट लॉ। ठीक है, इस तरीके से होगा। चलिए अब लिख लेते हैं। आई एट है ये, ठीक है, आई एट लिखा हुआ है पहले से, ये वो हटा दीजिए, आई एट है ये पहले से लिखा हुआ तो हमें और लिखने की जरूरत नहीं है, आई एट ही लिख करके चलेंगे उसको। तो आई एट क्या होगा, आई एट निकालना हो अगर हमें तो किस तरीके से निकालेंगे। ठीक है, वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस, सिंपल सा फॉर्मूला है। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अभी तक। मैं ले लेता हूँ ब्लैक कलर। अब I one कैसे निकालेंगे, देखो I one कैसे निकालेंगे, एक तो हमें ये पता होना चाहिए, एक तो पोटेंशियल ये पता हो गया और एक पोटेंशियल हमें ये पता होना चाहिए जिसको हमने क्या नाम दिया है, we one नाम दिया है। ठीक है, तो अब जो निकालेंगे कैसे निकालेंगे, जो हाई पोटेंशियल है, हाई पोटेंशियल यानी कि फाइव I one, भाई देखो I one यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, I one कैसे निकालोगे आप, वी अपॉन आर करके। अगर वी तो ज्ञात ही नहीं है आपको, ठीक है, वी को कैसे ज्ञात करेंगे आपको, वी को निकालना हो तो वोल्टेज पहले पोटेंशियल देखोगे ना, लो पोटेंशियल और हाई पोटेंशियल। लो पोटे-, हाई पोटेंशियल कितना है, फाइव वोल्ट है। लो पोटेंशियल कितना है, वी वन है, minus V one upon resistance कितना है, ओम। तो ये वी आई आ, मतलब जो करंट है हमारा आई वन वो हो गया। अब बात करते हैं आई टू की, आई थ्री तो हमें पता ही है, ये भी हो जाएगा वी अपॉन आर. ठीक है, अब यहाँ पर देखो क्या हुआ, यहाँ पर ये वी वन है, ठीक है, और ये क्या हमारा आई, ठीक है, थ्री वोल्ट, तो थ्री वोल्ट माइनस, ठीक है, नहीं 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 नहीं, गलत हो गया, गलत हो गया, यहाँ पर, यहाँ पर उल्टा कर दिया। इस क्लास में आपका इसका कंसेप्ट बिल्कुल सही क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने उल्टा बताया था, तो उल्टा देखो, उल्टा लगा हुआ है इधर सोर्स, तो सोर्स उल्टा लगा हुआ है, तो वी वन में से माइनस कर देंगे क्या, थ्री वोल्ट को। और रेजिस्टेंस कितने ओम का लगा हुआ है, ये देखो रेजिस्टेंस कितने ओम का लगा हुआ है, कितने का लगा, चार ओम का। अब आई एट की बात करते हैं, वी अपॉन आर. अब इधर क्या पता है हमें, सिर्फ आर पता है, ये मतलब आर पता है आठ ओम है, ठीक है, और वोल्टेज ये हमें पता चल जाएगा तो वोल्टेज तो हो ही जाएगा, ठीक है। पर वी वन एस जीरो लिख देते हैं, ठीक है। अब वोल्टेज हमें इसमें निकालना है तो इसको ना लिखें तो भी बढ़िया, मगर लिख देंगे तो भी बढ़िया, कोई दिक्कत वाली नहीं है। इस वी वन को ही निकालना है हमें, ठीक है, तो लिखते ही नहीं है। अब इसको क्या करना है, इसमें पुट कर देना है, ठीक है। आई कितना था हमारा, five minus V one upon two equal to V upon eight, और।
और यहाँ पर हो जाएगा प्लस और आपका V one minus three V upon four. अब इसमें एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आपका क्या आएगा, एलसीएम आएगा आठ, तो आठ से दोनों को साइड से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे दोनों साइड से आठ को मल्टीप्लाई करेंगे नीचे से आठ हट जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दो के पहाड़े में आठ कितने बार आता है, चार बार आता है, तो यहाँ पर चार से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। वैसे ही यहाँ पर एक से मल्टीप्लाई कर दोगे और यहाँ से दो, दो की मल्टीप्लाई कर दोगे, तो इक्वेशन क्या बनेगी आपकी, बीस minus four V one upon, upon तो रहेगा ही नहीं कुछ, अपॉन तो रहेगा ही नहीं कुछ, ठीक है। अगर वीडियो स्लो हो तो फास्ट करके देख लेना, ठीक है, हो सकती है स्लो, समझा रहा हूँ ना इसमें मैं, ठीक है। ये वी वन हो गया, ये अपॉन एट, एट तो लिखना ही नहीं है, ठीक है, प्लस और ये कितना हो गया भाई, दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू वी वन माइनस और टू थ्री सिक्स, ठीक है। अब ये बीस वोल्ट है, ये, ये हो गया कितना, चौदह वोल्ट, ठीक है। और ये माइनस का इधर गया, ये हो गया प्लस फोर वोल्ट, ठीक है, प्लस वी वन और प्लस टू वोल्ट वन। तो यहाँ पर कितना हो गया, यहाँ पर अगर वोल्टेज निकालूं तो मैं चौदह अपॉन, ये तो पूरा सात हो गया, सात हो गया, सात यहाँ रखूँगा। वी वन हमारा कितना निकल करके आ जाएगा, वी वन हमारा निकल करके आ जाएगा दो वोल्ट, ठीक है। वी वन हमें पता चल गया दो वोल्ट है हमारा। अब वी वन हमारा दो वोल्ट है, तो वी वन हमारा कितना है, दो वोल्ट। अब वी वन तो हमारा दो वोल्ट है और हमें क्या निकालना है, देखो तो इसको ध्यान में रखो, हो गया ये, ये वाले इक्वेशन। वोल्टेज हमारा वी वन निकल गया, कितना था वी वन हमारा, क्या निकल कर आया, दो वोल्ट, दो वोल्ट वी वन हमारा निकल करके आ गया। आठ वोल्ट, आठ ओम रेजिस्टेंस दिया हुआ है, ये क्या हो गया हमारा आई एट हो गया, और हमें आई एट ही निकालना था, कितना होगा, तो वन अपॉन, जब इसको काटूंगा तो कितना वन अपॉन फोर हो जाएगा, वन अपॉन फोर, और वन अपॉन फोर को फ्रैक्शन वैल्यू में जब कन्वर्ट करते हैं तो क्या हो जाता है, zero point two five, zero point five ampere.
तो आपका 0.25 is the right answer, ये आपका सही आंसर हो गया, ठीक है। अब देखो इसमें कितनी खिचड़ी पक गई है, ठीक है। इस खिचड़ी को खाना है पहले, फिर इसको पचाना है। देखो किस तरीके से खाओगे खिचड़ी को, जो जो आपको याद रखना है अब मैं उसको हाईलाइट कर दे रहा हूँ, ठीक है। जो जो एक तो ये, एक तो पहले क्वेश्चन को देखना है, क्वेश्चन को देखने के बाद नोड डिसाइड करना है, नोड कौन से बनेंगे, ठीक है। एक नोड को आपको रखना है, दूसरा नोड को आपको न्यूट्रल कर देना। न्यूट्रल कौन सा करोगे, जो नेगेटिव साइन यहाँ पर दिया होगा उसको आप न्यूट्रल कर दोगे, ठीक है, उसको जीरो कर दोगे। तो एक को आपको कुछ भी मान लेना, वी वन मान लो, we to मान लो, वी थ्री मान लो, वी कुछ भी मान लेना, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखना है कि करंट इनपुट कितना हो रहा है और आउटपुट कौन सा हो रहा है। यहाँ पर देखो ये इनपुट हुआ, ठीक है, ये इसके अंदर आया, और यहाँ से देखो ये आउट एरो देखो किधर है, आउटपुट हुआ, मतलब यहाँ से निकला, इस पॉइंट से निकला, एक तो इस पॉइंट में जा रहा है, एक इस पॉइंट में निकला, एक इस पॉइंट से निकला, एक ये निकला और एक ये निकला। ये क्यों निकला? क्योंकि हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल लो करता है, तो ये यहाँ से यहाँ की तरफ जाएगा, ठीक है। अब देखो क्या होगा, इसको उठा करके, इसको जो भी ये मार्किंग है करंट की, उठा करके साइड में रख लेनी है इस तरीके से, ये रख ली। इससे आपको क्लियरिटी हो जाएगी कि कौन सा इनपुट है करंट का, कौन सा आउटपुट है। और जैसे ही इसकी क्लियरिटी हो जाए वैसे ही आपको ये फॉर्मूला यहाँ पर कि इनपुट और आउटपुट दोनों इक्वल होने चाहिए करंट के, ठीक है, करंट इनपुट और आउटपुट में इक्वल होना चाहिए, और यहाँ पर लिख देनी है इक्वेशन को। अब आई निकालते हैं, आई कैसे निकालते हैं, आई निकालते हैं वी अपॉन आर. जब we upon are करोगे आप तो we upon are दो पोटेंशियल का करोगे, दो वोल्टेज का करोगे, तो वोल्टेज अब लेकर के चलना है। अब I one है, I one का वोल्टेज कौन सा है, I one का वोल्टेज आप देखोगे यहाँ पर पोटेंशियल कहाँ गया, ये पोटेंशियल आप देखोगे एक तो फाइव वोल्ट है और एक हमें पता नहीं है, इसको हमें निकालना है, ठीक है, ये हमें पता नहीं है, इसको हमें निकालना है। अब दोनों को रख दोगे, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल को माइनस करोगे और अपॉन में क्या कर दोगे, जो रेजिस्टेंस है, प्रतिरोधक है, ठीक है, उसको रेजिस्टेंस से डिवाइड करने के बाद आपके पास जो I one है यानी कि करंट पहला वो निकल करके आ जाएगा, ठीक है। और उसी तरीके से आई एट निकालना है, आई टू निकालना है। अब आई एट और आई टू को क्या कर देना, प्लस कर देना, और आई टू और आई एट को प्लस करने के बाद आपको we one कितना निकल करके आ जाएगा, we one यहाँ पर निकल करके आया है दो वोल्ट, ठीक है। यानी कि यहाँ पर जो हमारा यहाँ पर कितना वोल्टेज है, इस नोडल पर कितना वोल्टेज है, दो वोल्ट हमारा वोल्टेज आ रहा है, ठीक है, दो वोल्टेज हमारा यहाँ पर वोल्टेज आ रहा है। अब यहाँ पर वोल्टेज हमें पता चल गया, करंट हमें यहाँ पर पता चल गया, हमें ये करंट निकालना है। ये करंट कैसे निकालोगे, देखो दो वोल्ट ये था, ठीक है, आठ ओम रेजिस्टेंस ये है, दो वोल्ट है, आठ ओम रेजिस्टेंस है, ये क्या है, ज़ीरो है। ज़ीरो देखो अगर इधर आप हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल भी करोगे तब भी आपका we one minus zero, क्योंकि मैंने यहाँ पर आपको पता है कि ये क्या है, लो पोटेंशियल है। अगर लो पोटेंशियल है तो यहाँ पर तो ज़ीरो हो गया, मैंने कहा था ज़ीरो मान लेना है, और अपॉन क्या मान लेना है, आर मान लेना है। मान लेना क्या, ये फॉर्मूला ही है, ठीक है। अब यहाँ पर जब आप करोगे तो क्या आएगा, टू अपॉन एट, और टू अपॉन एट को आप अगर सॉल्व करोगे तो क्या होगा, one upon four. One upon four ये एक फ्रैक्शन वैल्यू है, इसका दशमलव यानी कि डेसिमल में क्या लिखेंगे इसको, जीरो पॉइंट टू फाइव, जब इसको सॉल्व करेंगे तो, ठीक है, एम्पियर। तो इस तरीके से इसका सॉल्व करना, जो भी नीले नीले से लिखा है बस उसको याद रखना है, जो भी नीले नीले से लिखा है, जो भी ब्लू से लिखा है उसको याद रखना है। यहाँ पर मैंने we one minus zero इसलिए नहीं लिखा क्योंकि ज़ीरो को माइनस करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो इसलिए मैंने इस ज़ीरो को यहाँ पर लिखा नहीं है, मगर लिखना भी जरूरी है ताकि कंफ्यूजन आपको ना हो, ठीक है। यहाँ पर ज़ीरो अगर माइनस कर दोगे तो और बढ़िया है, वेल एंड गुड है, ज़ीरो वोल्ट तो कोई फ़ायदा तो है नहीं, मगर लिख दीजिए, कोई बात नहीं है अपने क्लियरिटी के हिसाब से। तो ये आप सभी के समझ में आ गया होगा, खिचड़ी सी पक गई है, ठीक है। अगर जिसके भी समझ में ना आए हो कमेंट कर देना, एक बार फिर से बढ़िया से समझा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। और मेरे ख्याल से आपका इसमें बिल्कुल भी कंसेप्ट, बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। ट्रिक मैंने बता दी है, ट्रिक देखो क्या है, ट्रिक ये है कि इसमें ये उठा करके अलग कर लेना है नोडल को, और फिर करंट इसमें देखना इनपुट कितना आउटपुट कितना। जैसे ही आप ये देख लोगे, इतना देखने के बाद ही आपको फॉर्मूला लगाना, फॉर्मूला लगाना क्वेश्चन सॉल्व, कुछ नहीं करना, फॉर्मूला लगाना क्वेश्चन सॉल्व, वरना आप इस क्वेश्चन में उलझ के रह जाओगे कि करंट कहाँ जा रहा है, वोल्टेज कहाँ जा रहा है, रेजिस्टेंस कहाँ जा रहा है, अदड़म दिदड़म हो जाएगी सब में आपस में, ठीक है, तो कुछ नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके से इसको अलग कर लेना है, ठीक है, नोडल मेथड लगाना है, ठीक है, केवीएल लगाना है, और अपने आप ही सॉल्व हो जाएगा, कोई ज़्यादा भाग दौड़ी इसमें करना नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन इजी है, आसान तरीके से है, मगर मैंने इसको समझाया है बारीकी से, इसलिए इतना लंबा हो गया, वरना मैं तुरंत ही इसको कर देता, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक दो क्वेश्चन करोगे अपने आप ही प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। वीडियो देखने के धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो, ठीक है, और ऐसे ही आपको टॉपिक्स मिलते रहेंगे। और ये अगर ज़्यादा लंबा हो गया तो स्लो करके, फास्ट करके देख लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो, bye bye, take care, see you again.